नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं Kajol Narayan. बहुत स्वागत है आपका good mornling india की खबरों में। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय का नाम बदलकर राजा महेंद्र प्रताप के नाम पर रखने की भारतीय जनता पार्टी की पुरानी मांग के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को यानी कि आज स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर एएमयू के बगल में बनने वाले एक नए विश्वविद्यालय की आधारशिला रखेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय के मुताबिक मोदी मंगलवार को अलीगढ़ पहुंचकर राजा महेंद्र प्रताप के नाम पर स्थापित होने वाले विश्वविद्यालय की नींव रखेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सोमवार को अलीगढ़ जाकर जिले के लोढ़ा इलाके में आयोजित होने वाले प्रधानमंत्री के कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा लिया था। इसी दौरान उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने कहा कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह के नाम पर राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना करके प्रदेश सरकार उस महान हस्ती को श्रद्धांजलि दे रही है जिसने भारत की आजादी की लड़ाई लड़ते हुए अपने जीवन के तीन दशक निर्वासित होकर व्यतीत किए। दिनेश शर्मा ने आगे बताया कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने साल 1915 में काबुल में स्थापित भारत की पहली प्रोविजनल सरकार के राष्ट्रपति भी वो बने थे। उस सरकार का गठन विभिन्न अफगान कबीलों के प्रमुख तथा जापान समेत कई देशों के राष्ट्रीय अध्यक्षों की मदद से किया गया था। उन्होंने ये भी बताया कि आजादी के बाद भारत लौटने पर राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने अनेक शिक्षण संस्थाओं की स्थापना में अहम भूमिका निभाई। लोढ़ा में राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना का इस क्षेत्र के लोग व्यापक रूप से स्वागत कर रहे हैं, क्योंकि इससे अलीगढ़ तथा आसपास के जिलों में उच्च शिक्षा को काफी बढ़ावा मिल सकता है। इसके अलावा प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने पिछले चार सालों के दौरान प्रदेश में ग्यारह नए राज्य विश्वविद्यालयों की स्थापना की है। पश्चिमी uttar pradesh के दौरे से पहले शर्मा गौतम बुद्ध नगर के जेवर विधानसभा क्षेत्र में विधायक धीरेन्द्र सिंह के साथ मौजूद थे, जहां पर उन्होंने बूथ स्तर पर भाजपा पदाधिकारियों के साथ बैठक की है। साथ ही साथ विपक्ष पर वो निशाना साधते हुए नजर आए हैं। तो आज अलीगढ़ के दौरे पर जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यहां पर नए विश्वविद्यालय की आधारशिला रखेंगे। राजा महेंद्र प्रताप सिंह विश्वविद्यालय की आधारशिला आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रखने जा रहे हैं। इससे पहले कल सीएम योगी आदित्यनाथ अलीगढ़ पहुंचे थे और वहां तैयारियों का जायजा लिया था। देश में हर साल चौदह सितंबर का दिन हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हिंदी उन भाषाओं में शुमार है जो दुनिया में सबसे ज्यादा बोली और समझी जाती है। इस मौके पर आज नई दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में हिंदी दिवस समारोह और पुरस्कार वितरण का आयोजन किया जाएगा। समारोह की अध्यक्षता केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह करेंगे। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय, अजय कुमार मिश्रा और नितीश प्रमाणिक समारोह में विशेष अतिथि के रूप में मौजूद रहेंगे।
और हिंदी दिवस पर होने वाले इस आयोजन में अमित शाह के करकमलों से राजभाषा कीर्ति पुरस्कार और राजभाषा गौरव पुरस्कार वितरित किए जाएंगे। अमित शाह समारोह को संबोधित भी करेंगे। कोरोना महामारी की विषम परिस्थितियों के कारण विगत वर्ष इस कार्यक्रम का आयोजन नहीं हो सका था, इसलिए इस साल होने वाले समारोह में साल 2018 से 19, 19 से 20 और 20 से 21 के दौरान राजभाषा हिंदी में उत्कृष्ट कार्य करने वाले मंत्रालयों, विभागों, उपक्रमों को राजभाषा हिंदी में उत्कृष्ट लेख और पत्रिकाएं निकालने वाले संस्थानों को पुरस्कार दिए जाएंगे। आपको बता दें कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिंदी को संघ की राजभाषा के रूप में अंगीकार किया था। पहला हिंदी दिवस 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को मनाया गया। गृह मंत्रालय द्वारा हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के अवसर पर राजभाषा कीर्ति और राजभाषा गौरव पुरस्कार वितरण समारोह का आयोजन किया जाता है, जिसमें केंद्र सरकार के कार्यालयों, बैंकों, अन्य उपक्रमों को राजभाषा हिंदी में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए पुरस्कार भी दिए जाते हैं। ये कार्यक्रम आज सुबह दस बजकर चालीस मिनट पर विज्ञान भवन प्लेनरी हॉल में आयोजित किया जाएगा। तो समारोह की अध्यक्षता करेंगे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह। तो 14 सितंबर का दिन हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है और आज तमाम शैक्षणिक संस्थानों और स्कूलों में भी इस दिन को मनाया जाता है और ये जो भाषा है इसको और ज्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। उन्नीस सौ तिरपन में पहला हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया गया था। केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता नितिन गडकरी ने सोमवार को कहा कि लोकतंत्र का मकसद समाज के सबसे आखिरी पायदान पर खड़े व्यक्ति के जीवन में बदलाव लाना है। इस दौरान उन्होंने राजनेताओं का जिक्र करते हुए चुटकी भी ली है। गडकरी ने कहा कि विधायक, मंत्री और मुख्यमंत्री सभी दुखी हैं। उन्होंने कहा कि सीएम लोग इसलिए दुखी हैं कि कब रहेंगे कब जाएंगे भरोसा नहीं। उनका ये बयान ऐसे समय में आया जब कुछ महीनों के भीतर बीजेपी नेतृत्व ने चार मुख्यमंत्रियों को बदला है। सोमवार को ही विजय रूपाणी की जगह भूपेंद्र पटेल ने गुजरात के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। ऐसे में ये बयान काफी ज्यादा मायने रख रहा है और हर किसी की नजर इसी बयान पर टिकी हुई है। वहीं राजस्थान विधानसभा में संसदीय प्रणाली और जन अपेक्षाएं विषय पर आयोजित संगोष्ठी के समापन सत्र को संबोधित करते हुए नितिन गडकरी ने दिग्गज क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर और सुनील गावस्कर से बातचीत का उदाहरण दिया। गडकरी ने कहा कि राजनीति स्किल है, समस्या सबके सामने है। पार्टी में, पार्टी के बाहर, विधानसभा क्षेत्र में, परिवार में, आसपास में सब जगह समस्याएं हैं। कोई कहता है इसे टिकट दे दो, उसे हटा दो, समस्या किसके सामने नहीं है। एक ने पूछा कि आप लोगों में से सुखी कौन है, तो किसी ने हाथ नहीं खड़ा किया, क्योंकि जो एमएलए है वो इसलिए दुखी है कि वो मंत्री नहीं बन पाए। मैं आपके लिए नहीं कह रहा हूं, जो सामने नेता बैठे हुए थे उनकी ओर इशारा करते हुए नितिन गडकरी ये कहते हुए नजर आए। तो समाज के सबसे आखिरी पायदान पर खड़े व्यक्ति तक हर वो सुविधा पहुंचाना ही लोकतंत्र का एक सबसे मजबूत हिस्सा है। राजनेताओं का जिक्र करते हुए चुटकी लेते हुए नजर आए हैं और ये बयान काफी मायने इसलिए लग रहा है और चर्चा का विषय इसलिए बना हुआ है क्योंकि ये बयान तब आया है जब बीजेपी जहां नेतृत्व कर रही है जिन जिन राज्यों में, वहां पर मुख्यमंत्रियों के चेहरे लगातार बदले जा रहे हैं। अभी कल ही विजय रूपाणी की जगह भूपेंद्र पटेल ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है, उसके बाद ये बयान काफी ज्यादा मायने रख रहा है। तो सोशल मीडिया पर भी नितिन गडकरी का बयान तेजी के साथ वायरल हो रहा है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन 24 सितंबर को व्हाइट हाउस में होने वाले पहले क्वाड देशों के समिट की मेजबानी करेंगे। व्हाइट हाउस की ओर से जानकारी दी गई है। राष्ट्रपति बाइडेन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑस्ट्रेलिया के पीएम स्कॉट मॉरिसन, जापान के पीएम योशिहिदे सुगा का स्वागत करेंगे। व्हाइट हाउस की ओर से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि क्वाड नेताओं की मेजबानी बाइडेन हैरिस प्रशासन की इंडो पैसिफिक में संलग्न होने की प्राथमिकता को प्रदर्शित करता है। इस समिट में क्वाड के कामकाज को नई गति देने के लिए व्यापक विचार विमर्श भी किया जाएगा। व्हाइट हाउस ने कहा कि क्वाड नेताओं की वार्ता हमारे संबंधों को मजबूत करने पर पूरी तरह से फोकस होगी। इसमें कोरोना से निपटने, जलवायु संकट का सामना करने, उभरती प्रौद्योगिकियों और साइबर स्पेस पर साझेदारी करने और एक स्वतंत्र और खुले इंडो पैसिफिक को बढ़ावा देने जैसे क्षेत्रों पर आपसी व्यवहारिक सहयोग को आगे बढ़ाने पर चर्चा की जाएगी। माना तो यह भी जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका दौरे पर जा सकते हैं। वे यहां जो बाइडेन से मुलाकात करेंगे और क्वाड समिट में भी हिस्सा लेंगे। वहीं जापानी खबरों के मुताबिक पीएम सुगा भी इस समिट में हिस्सा ले सकते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समिट में शिरकत ले सकते हैं, ऐसी जानकारी मिल रही है और वो इस दौरान अमेरिका भी जा सकते हैं। आपको बता दें कि ये जो समिट होने जा रहा है इसमें तमाम मुद्दों पर जो तमाम चीजें हैं उन पर चर्चा हो सकती है, चाहे वो कोरोना को लेकर हो, चाहे वो जलवायु को लेकर हो या फिर तमाम जो रक्षा संबंधी बातें हैं उन पर चर्चा करना हो। दरअसल अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन 24 सितंबर को व्हाइट हाउस में होने वाले पहले क्वाड देशों के समिट की मेजबानी करने जा रहे हैं। व्हाइट हाउस की ओर से जानकारी दे दी गई है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इसमें शामिल होंगे, ऑस्ट्रेलिया के पीएम स्कॉट मॉरिसन भी शामिल हो सकते हैं, ऐसी जानकारी मिल रही है और जापान के पीएम भी शामिल होंगे। व्हाइट हाउस से जो जानकारी मिली है उसके अनुसार क्वाड नेताओं की मेजबानी बाइडेन हैरिस प्रशासन की इंडो पैसिफिक में संलग्न होने की प्राथमिकता को प्रदर्शित करेगा। कामकाज को नई गति देने के लिए व्यापक विचार विमर्श किए जाएंगे। क्वाड नेताओं की वार्ता संबंधों को मजबूत करने पर फोकस रहेगी। ये वार्ता इस दौरान हो रही है जब अफगानिस्तान में तालिबान का पूरी तरह से कब्जा है और अमेरिकी सेना जो पूरी तरह से पीछे हट चुके हैं और अमेरिका इसको लेकर कुछ भी बयानबाजी करने से बचता हुआ नजर आ रहा है।
वहीं नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वीके पाल ने कहा है कि मास्क अगले साल तक रहेगा और लोगों में कोविड के विकास को रोकने के लिए प्रभावी दवाइयों की भी जरूरत होगी। उन्होंने एनटीवीटी के इस खास बातचीत में कोरोना के खिलाफ लड़ाई के तौर पर प्रभावी दावा किया और कहा है कि जो मास्क है उसका इस्तेमाल हमें 2022 में भी करना पड़ेगा। अनुशासित सोशल व्यवहार पर जोर दिया जाएगा। वो कहते हैं कि मास्क पहनना दूर नहीं किया जा सकता और कुछ वक्त के लिए जरूरी है। हम अगले साल तक भी मास्क पहनना जारी रखेंगे। उनका नजरिया है कि ये वैक्सीन, दवा, तर्कसंगत अनुशासित व्यवहार का मिश्रण होगा। उन्होंने बीमारी को रोकने के लिए असरदार दवाइयों पर जोर दिया। भारत की कोवैक्सीन के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन की मंजूरी की स्थिति का हवाला देते हुए पाल ने कहा कि ये विश्वास है कि वैश्विक संस्था सकारात्मक रिस्पांस के साथ आएगी। इस महीने के अंत से पहले ज्यादातर भारतीयों के बीच सबसे ज्वलंत सवाल है कि क्या कोरोना की तीसरी लहर होगी। उन्होंने इसके जवाब में कहा कि इससे इनकार नहीं किया जा सकता। अगले तीन से चार महीने का समय है जो वैक्सीन हर्ड इम्यूनिटी बनाने के लिए पेश की जा रही है। हमें खुद को बचाने और प्रकोप से बचने की जरूरत है। मेरे नजदीक ये संभव है कि क्या हम सभी इस लड़ाई में एक साथ हैं। उन्होंने बड़े त्योहारों का मौसम जैसे कि दिवाली और दशहरे के खिलाफ भी चेताया है। उन्होंने कहा कि अगले कुछ महीनों में ये त्यौहार पड़ रहे हैं, जिसे अगर ठीक से संभाला नहीं गया तो संभावित तौर पर बीमारी का विशाल फैलाव हो सकता है। जब उनसे ऐसी हालात में लोगों पर पाबंदियों की सिफारिश पर सवाल पूछा गया तो वरिष्ठ डॉक्टर भारत में इसके बारे में अनिश्चित थे। उन्होंने उम्मीद जताई कि दवा के साथ दुनिया भाग्यशाली होगी, जैसा कि वैक्सीन के साथ रही है। उन्होंने कहा कि हमारे पास जोखिम भरा समय आ रहा है। वायरस को दूर करने के तरीके सिद्धांत रूप में ऐसी स्थिति में और चरणबद्ध तरीके में पाबंदियां लगाने के लिए गाइडलाइंस हैं और उसे समय पर लागू किया जाना चाहिए। यानी कि उन्होंने पूरी तरह से चेता दिया है कि 2022 में भी हमें मास्क के साथ ही जिंदगी गुजारनी होगी और तमाम जो गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो भी करना पड़ेगा। जो आने वाले त्यौहार हैं, बड़े त्यौहार, चाहे वो दिवाली हो चाहे दशहरा हो, वहां पर स्थिति कंट्रोल करने की जरूरत है। तीसरी लहर को लेकर उन्होंने सीधे तौर पर तो नहीं कहा है, लेकिन उन्होंने कहा है कि अगर स्थिति संभाली नहीं गई तो हो सकता है तीसरी लहर आने वाले एक से दो महीने में ही दिखाई देने लगे। वहीं बिहार में कोरोना वायरस से लड़ने के लिए सरकार पूरी तरह से सजग नजर आ रही है। कोरोना के मामलों को कम करने के लिए बेहद जरूरी है कि लोग नियमों का तो पालन करें ही, साथ ही साथ वैक्सीन भी लगवाएं। इसी क्रम में अब बिहार सरकार ने मेगा वैक्सीनेशन ड्राइव का प्लान कर लिया है। वहीं बिहार में रविवार और सोमवार के बीच आए कोरोना के नए मामलों के बाद तीसरे दिन जाकर एक्टिव केसेस की संख्या में कमी आई है। दरअसल 10 सितंबर को बिहार में कोरोना के तिरसठ एक्टिव केसेस थे, 11 सितंबर को 75 हो गए। बीते रविवार को एक्टिव मरीजों की संख्या 80 हो गई। हालांकि सोमवार को आई रिपोर्ट के अनुसार अब बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 76 है। सोमवार को आई स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार बिहार में सिर्फ 6 नए केस मिले हैं।
दरभंगा में दो, गोपालगंज में एक, पटना में एक और सुपौल में एक नया मरीज मिला है। यानी कि काफी हद तक बिहार सरकार ने कोरोना पर काबू पाया है। वहीं 24 घंटे में 10 लोग स्वस्थ हुए हैं। ज्यादा संख्या में स्वस्थ होने वालों की वजह से ही एक्टिव मरीजों की संख्या में कमी आई है। आपको बता दें कि सोमवार को पत्रकारों से बातचीत के दौरान उन्होंने ये भी बताया कि 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के मौके पर राज्य में मेगा वैक्सीनेशन ड्राइव चलाया जाएगा। इस कार्य की तैयारी चल रही है। उन्होंने कहा कि हमने छह महीने में छह करोड़ डोज कोरोना टीका देने का टारगेट रखा है। कोरोना वायरस की तीसरी लहर आने की आशंका है, ऐसे में सबको सचेत रहना होगा। कोरोना के साथ ही दूसरी अन्य बीमारियों को लेकर भी सबको अलर्ट रहने की जरूरत है। तो बिहार सरकार पूरी तरह से अलर्ट है, मेगा वैक्सीनेशन ड्राइव चलाने जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस से भी इसकी शुरुआत बिहार में हो रही है। तो बिहार में लगातार कोरोना के केसेस घट रहे हैं। फिलहाल छिहत्तर मामले सामने आए हैं, एक्टिव केस छिहत्तर हैं। ऐसे में जरूरी है कि जितनी सावधानियां बरती जा रही हैं उतनी ही बरती जाएं, क्योंकि आने वाले समय में ये जो आंकड़ा है इसे शून्य करने की जरूरत है। वहीं देश के कई राज्यों में भारी बारिश के कारण आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। भारी बारिश के कारण जहां इलाकों में जल भराव की स्थिति बनी हुई है, तो वहीं ऐसे मौसम में लोगों को घरों से निकलने में काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक कई राज्यों में अभी भी बारिश की संभावना बनी हुई है। मौसम विभाग ने कई राज्यों में हल्की बारिश तो कई राज्यों में तेज बारिश का पुनर्नुमान जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक ओडिशा और पूर्वी गुजरात के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश के साथ एक दो स्थानों पर ज्यादा भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार पंजाब, दिल्ली, पूर्वोत्तर भारत, तेलंगाना, सिक्किम, आंध्र प्रदेश, लक्षद्वीप और तमिलनाडु के अलग अलग क्षेत्रों के अलावा आंतरिक कर्नाटक में हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग का यह भी अनुमान है कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, सौराष्ट्र और कच्छ, दक्षिण पूर्वी राजस्थान, अंडमान निकोबार द्वीप समूह अलग अलग हिस्सों और कोंकण और गोवा में बारिश हो सकती है और एक साथ तेज बारिश हो सकती है। इसके अलावा मौसम विभाग ने पश्चिम बंगाल, झारखंड के कुछ हिस्सों, बिहार, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, Uttarakhand, जम्मू कश्मीर, तटीय कर्नाटक, केरल और पूर्वी राजस्थान और uttar pradesh के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश की चेतावनी दी है। आपको ये जानकारी होगी कि दिल्ली एनसीआर में शनिवार रविवार को भारी बारिश के कारण सड़कों पर पानी भर गया था। पानी भरने के कारण कई इलाकों में लोगों को घरों से निकलने में मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था। मौसम विभाग पहले से ही चेता चुका है कि सितंबर का जो महीना है वो काफी ज्यादा अलर्ट रहने की जरूरत है, क्योंकि कई इलाकों में येलो अलर्ट है, कई इलाकों में ऑरेंज अलर्ट है। दिल्ली में तो पिछले दिनों रेड अलर्ट तक जारी कर दिया गया था, क्योंकि भारी बारिश की वजह से पूरी दिल्ली पानी पानी होती हुई नजर आई थी। जगह जगह जलभराव हो गए थे। ऐसे में आम लोगों को आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। ऐसे में आगे भी सहूलियत नहीं मिलती हुई नजर आ रही है।
तो यूपी में कमल पूरी प्रखरता से खिला हुआ है। कभी-कभी अखिलेश की साइकिल भी इतराती है। यहाँ के सियासी आसमान में हैदराबादी पतंग के कुलाचे तो खूब खा रही है। भाई के बाद बहन भी पंजे को असफलता के शिकंजे से मुक्त कराने में नाकाम हो रही है। वहीं यूपी के सियासी माहौल में योगी रोज आतिशबाजी कर रहे हैं, लेकिन विपक्ष के प्रयास फुलझड़ियां सरीख साबित हुए हैं। अब मंगलवार को uttar pradesh की राजधानी लखनऊ में यकायक मायावती का हाथी चिंगार उठा। योगी का हिंदुत्व, ओवैसी के मुसलमान और तालिबान की हलचल के बीच मायावती ने अपने हाथी के मस्तक पर ब्राह्मण टीका लगा दिया। साथ ही यूपी के चुनावी माहौल में शंखनाद कर सियासी घंटे घड़ियाल बजाकर एक हलचल सी मचा दी है। रिपोर्ट देखिए।
यूपी में सियासी माहौल, योगी का हिंदुत्व, ओवैसी के मुसलमान, हाथी के मस्तक पर ब्राह्मण टीका, साइकिल पर अखिलेश बाबा, हाथ के साथ प्रियंका मैदान में। यूपी में इस वक्त सियासी माहौल चरम पर है। वहीं मायावती की चुप्पी तमाम लोगों को अखर रही थी। पहले 2017 के विधानसभा चुनाव और फिर 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद यूपी की सियासत में बहुजन समाज पार्टी की माया को खत्म मान लिया गया था। जिस तरह से पूरे समय मायावती मौन साधे रही, उसके बाद राजनीतिक पंडितों ने मायावती की सियासत के खत्म होने की भविष्यवाणी भी कर दी। इधर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव बीच-बीच में कभी ट्विटर तो कभी मीडिया में आते रहे, लेकिन मुलायम की समाजवादी पार्टी के संघर्ष वाले चरित्र की कमी से वो पहले बीजेपी के विकल्प के तौर पर अभी तक खड़े नहीं दिख सके। उस पर तुर्रा ये कि सपा के मुस्लिम यादव समीकरण को एआई एमआईएम के असदुद्दीन ओवैसी ने काटना शुरू कर दिया। वहीं भाई राहुल के बाद अब बहन प्रियंका।
पंजाब में सोमवार को किसानों ने कांग्रेस नेताओं के खिलाफ प्रदर्शन किया। इसके बाद राज्य के सीएम अमरिंदर सिंह ने किसानों से अपील की है कि पंजाब में प्रदर्शन ना करें, इसके लिए दिल्ली जाएं। सीएम ने कहा कि आंदोलन से पंजाब को नुकसान हो रहा है, राज्य के आर्थिक नुकसान होने की संभावना लगातार बनी रहती है। पंजाब के होशियारपुर में मुख्यमंत्री ने कहा कि मैं पंजाब के किसानों को बताना चाहता हूं कि उनकी जमीन है, यहां उनका विरोध राज्य हित में नहीं है। राज्य में विरोध प्रदर्शन करने के बजाय किसानों को केंद्र पर कृषि कानूनों को निरस्त करने का दबाव बनाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि आज भी किसान राज्य में 113 स्थानों पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और ये हमारे विकास को प्रभावित कर रहा है।
तो सीएम के बयान पर अकाली दल के नेता हरसिमरत कौर बादल ने निशाना साध दिया। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि अमरिंदर सिंह ने किसानों से कहा है कि अपनी लड़ाई दिल्ली में लड़े, पंजाब में नहीं। वो अपने आलीशान महल में आराम करते हैं, जबकि हमारे किसान पिछले 10 महीने से खराब मौसम की स्थिति में दिल्ली की सड़कों पर मर रहे हैं। हर समय यही उनकी योजना रही है। आपको बता दें कि पंजाब में जिस तरह से किसान आंदोलन कर रहे हैं, इसको लेकर अमरिंदर सिंह ये कहते हुए नजर आए हैं कि किसान पंजाब में प्रदर्शन ना करें, दिल्ली में जाकर प्रदर्शन करें। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां पर वो ये नहीं चाहते कि माहौल खराब हो, लेकिन दूसरे राज्य में जाकर किसान माहौल खराब करें या वहां का माहौल खराब हो, ऐसा वो कहते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए, जो अन्नदाता है वो माहौल खराब नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसमें जो कुछ अराजक तत्व हैं वो माहौल बिगाड़ने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे में अकाली दल के नेता अमृतसर हरसिमरत कौर बादल ने सीएम अमरिंदर सिंह पर निशाना साध दिया है। उनका कहना है कि जो सीएम अमरिंदर सिंह है वो अपने महल में आराम फरमाना चाहते हैं और किसान जो लगातार दिल्ली बॉर्डर पर बने हुए हैं और वहां पर मर रहे हैं, बरसात में, गर्मी में, ठंड में ठिठुरते हुए नजर आ रहे हैं, उनसे इनका कोई लेना लेना देना नहीं है। इनका मकसद है सिर्फ और सिर्फ वहां से किसानों को हटाना, यानी कि पंजाब में किसी तरह का माहौल बिगड़ना नहीं चाहिए। ऐसा कहते हुए यहां पर हरसिमरत कौर बादल नजर आई हैं और सीधे तौर पर आज ही नहीं, इससे पहले वो लगातार निशाना साधती रही हैं। उनका मकसद है सिर्फ और सिर्फ किसानों के हित में काम करना और इसी वजह से ही उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया था। लेकिन सीएम अमरिंदर सिंह की जो बयान सामने आए थे उससे वो काफी ज्यादा परेशान नजर आ रही हैं और काफी ज्यादा आक्रोशित नजर आई हैं, जिसको लेकर उन्होंने यहाँ पर निशाना साध दिया है। तो किसान लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। आपको बता दें कि चाहे वो हरियाणा हो या पंजाब या दिल्ली या uttar pradesh, यहाँ पर किसानों का आंदोलन लगातार जारी है, प्रदर्शन भी लगातार आक्रामक होते हुए नजर भी आ जाते हैं। Uttarakhand के मसूरी में स्थित कैंपटी फॉल में सोमवार को 200 से ज्यादा पर्यटक हादसे का शिकार होते होते बच गए। दरअसल कैंपटी फॉल के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हुई भारी बारिश के बाद फॉल में अचानक पानी बढ़ गया और यहां पानी बेहद तेज धार में बहने लगा। ये धार इतनी शक्तिशाली थी कि अगर गलती से भी कोई इसकी चपेट में आता तो उसका नामो निशान मिलना मुश्किल था। तस्वीरें आप देख सकते हैं, अचानक भारी बारिश की वजह से जलस्तर बढ़ने लगा और कैंपटी फॉल में भी पानी बहुत तेज बहाव के साथ बहने लगा। हालांकि स्थानीय पुलिस को पर्वतीय क्षेत्रों में भारी बारिश के बाद उफान का अंदाजा हो गया था। पुलिस और स्थानीय प्रशासन ने तत्काल फॉल में नहा रहे लोगों को सुरक्षित निकाल लिया। तस्वीरें आप देखिए, कैंपटी फॉल की तस्वीरें हैं। पानी कितना ज्यादा यहाँ बहता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल कैंपटी फॉल में सोमवार चार बजे के आसपास पर्यटक जमकर मस्ती कर रहे थे। बड़ी संख्या में पर्यटक फॉल के नीचे और झील में नहाते हुए मस्ती करते हुए नजर आए। इन्हें पर्वतीय क्षेत्रों में हुई भारी बारिश का जरा भी अंदाजा नहीं था, लेकिन कैंपटी के ऊंचाई वाले स्थानों पर हुई भारी बारिश की जानकारी थाना अध्यक्ष नवीन चंद जुरियाल को मिल गई थी। वे तत्काल दल बल के साथ कैंपटी पहुंचे और वहां नहा रहे सैलानियों को झील से बाहर निकाला और आसपास घूम रहे सैलानियों को भी सुरक्षित स्थान पर भेज दिया। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। आपको बता दें कि Uttarakhand में लगातार भारी बारिश की वजह से कहीं भूस्खलन हो रहा है, कहीं बादल फट रहे हैं और नदियों का जलस्तर भी बढ़ रहा है। ऐसे में कॉम्प्टी फैल में भी जो लोग हैं वो लगातार नहा रहे थे, लेकिन यहाँ पर बड़ा हादसा होते होते बच गया। दो सौ के करीब ये लोग बताए जा रहे हैं। पानी अचानक फॉल में बढ़ता हुआ नजर आया। स्थानीय प्रशासन मौके पर पहुंचा और पूरे इलाके को खाली कराया है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।